गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करने वाले हैं आपके जो चैप्टर चल रहा था डिग्रीज तो उसका हम जो आपके एट्थ चैप्टर था इंग्लिश ग्रामर के अंदर डिग्री ऑफ कंपैरिजन उसके जो एक्सरसाइज थी वो आज हमें करनी थी। तो एक्सरसाइज के अंदर जो फ़र्स्ट क्वेश्चन है fill the correct degree of adjective from the brackets आपको ब्रैकेट दे रखा है ब्रैकेट में ऑप्शंस दे रखे हैं, आपको यहाँ पे सही ऑप्शन है जो चूज़ करके और ब्लैंक के अंदर भरना है। तो अब मैंने आपको बताया था कि जो कंपैरेटिव डिग्री होती है कंपैरेटिव में पीछे ई आर लगाते हैं और सुपरलेटिव में पीछे ई एस टी लगाते हैं। कुछ कुछ जगह पे स्पेलिंग चेंज हो जाती है, जैसे गुड का बेटर और बेस्ट वगैरह कुछ कुछ जगह पे स्पेलिंग चेंज होती है और कुछ कुछ जगह पे क्या करना होता है कंपैरेटिव के लिए आगे मोर लगाते हैं और सुपरलेटिव के लिए आगे मोस्ट लगाते हैं। इस तरीके से जो है पूरा जो प्रीवियस वीडियो था उसके अंदर बता दिया गया था। कंपैरेटिव की निशानी क्या होती है? कि उसमें एडजेक्टिव के पीछे कंपैरेटिव की निशानी ये होती है कि उसमें एडजेक्टिव के पीछे आपको देन दे रखा होता है तो आपको पता चल जाता है कि ये जो ब्लैंक है ब्लैंक के पीछे अगर देन दे रखा होगा तो मतलब आपको समझ जाना है कि यहाँ पे मुझे कंपैरेटिव डिग्री भरनी है। और अगर ब्लैंक से पहले द आ गया है तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पे मुझे सुपरलेटिव डिग्री भरनी है। और अगर न तो द दे रखा है, न देन दे रखा है मतलब आपको समझ जाना है कि ये पॉजिटिव डिग्री है मतलब उसको नॉर्मली ही लिखना है। इस तरीके से है तो अब यहाँ पे देखें। देखो यहाँ पे ब्लैंक के बाद देन दे रखा है। देन है मतलब ये कंपैरेटिव डिग्री भरनी है। कंपैरेटिव में हम लगाते हैं ई आर तो हम ओल्डर यहाँ पे चूज़ करेंगे। यहाँ पे फिर से देन आया कंपैरेटिव डिग्री है तो ई आर वाला चूज़ करेंगे स्वीटर चूज़ करेंगे। यहाँ पे आगे आया है द द मतलब सुपरलेटिव डिग्री तो हम ई एस टी वाला कोल्डेस्ट चूज़ करेंगे। फिर इसके बाद में यहाँ पे है देन देन है मतलब कंपैरेटिव डिग्री तो कंपैरेटिव डिग्री में बैड के लिए क्या आता है? वर्स आता है। बैड वर्स वर्स वो सुपरलेटिव में होता है तो वर्स है कंपैरेटिव के लिए तो हम यही चूज़ करेंगे। फिर यहाँ पे भी देन आया है। देन आया है तो हमें कंपैरेटिव डिग्री चूज़ करनी है। कंपैरेटिव होता है लेस इन तीनों में कंपैरेटिव के लिए चूज़ में होता है लेस तो हम लेस चूज़ करेंगे। फिर इसके बाद में यहाँ पे है द आ गया। द के लिए क्या आता है? मोस्ट बताया था आपको। द के लिए आता है मोस्ट तो हम मोस्ट लगाएँगे। इस तरीके के बाद में है आपके second fill in the blanks with correct degree of adjectives in जो ब्रैकेट में आपको वर्ड दे रखा है, उस वर्ड के लिए आपको सही डिग्री लगानी है। तो देखो द दे रखा है मतलब सुपरलेटिव तो हम इसके पीछे ई एस टी लगा देंगे तो लॉन्गेस्ट बन गया। फिर इसके बाद में देन आया है। देन आया है मतलब ई आर लगाना पड़ेगा तो हमने ई आर लगा दिया हार्डर बन गया। फिर इसके बाद में आगे है द. द है तो ई एस टी लगाना पड़ेगा सुपरलेटिव बनाना पड़ेगा तो हमने हाईएस्ट कर दिया। फिर इसके बाद में देन आया है। देन आया है मतलब ई आर लगाना है। और एक और रूल मैंने आपको बताया था कि अगर लास्ट में वाई होता है तो वाई को हटा के क्या लगाते हैं? आई लगाते हैं। उसके बाद में हम ई आर लगाते हैं।
इसके बाद यहाँ पे द है। द है तो सुपरलेटिव डिग्री बनानी है और इंटरेस्टिंग की सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है? मोस्ट इंटरेस्टिंग आगे मोस्ट लग जाता है। ये हो चुका है, फिर इसके बाद में then है। Then है मतलब कंपेरेटिव डिग्री तो गुड की कंपेरेटिव डिग्री होती है बेटर तो हमने बेटर लगा दिया, यहाँ पे ये हो गया है। इसके बाद में थर्ड जो क्वेश्चन है, इसमें क्या दे रखा है? आपको एक सेंटेंस दे रखे हैं। सेंटेंस में इन्होंने गलत डिग्री यूज़ की है। तो आपको उस गलत डिग्री को सुधार के सही डिग्री ऑफ़ एडजेक्टिव लगानी है, आपको उस सेंटेंस को सुधारना है। बाकी पूरा सेंटेंस सेम लिखना है, जहाँ पे डिग्री की इन्होंने मिस्टेक कर रखी है तो आपको उस मिस्टेक को सुधारना है। जैसे यहाँ पे this is the the आया है मतलब क्या लगनी चाहिए? सुपरलेटिव डिग्री सुपरलेटिव डिग्री में क्या लगाते हैं? ई एस टी लगाते हैं और यहाँ पे इन्होंने ई आर लगा दिया कंपेरेटिव डिग्री लगा दी। तो हम सही कर देंगे। This is the तो यहाँ पे ई आर हटा के हमने क्या लगा दिया? ई एस टी लगा दिया, बाकी सब हमने सेम टू सेम सेंटेंस लिखा है। This is the tastier dessert I have ever had बस, आपको डिग्री को ही सुधारना है। फिर इसके बाद में Rani wants colourful curtains than the one यहाँ पे देखो then आ गया मतलब क्या करना था? कंपेरेटिव डिग्री लगानी थी, लेकिन यहाँ पे इन्होंने कोई डिग्री लगाई ही नहीं है, सिर्फ़ पॉजिटिव रख दिया है। ना तो कंपेरेटिव लगाई, ना सुपरलेटिव लगाई तो हम कलरफुल के आगे क्या लगा देंगे? कंपेरेटिव डिग्री में क्या लगाते हैं? मोर लगा देते हैं। तो हम मोर लगा देंगे। Rani wants more colourful curtains than the one we bought yesterday बाकी सब सेम रहता है, बस हमको डिग्री लगानी है। आगे I think Ashoka was the mighty king of all यहाँ पे भी इन्होंने पॉजिटिव रख दिया है। द है मतलब सुपरलेटिव डिग्री बनानी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने पॉजिटिव ही रख दी, ना तो कंपेरेटिव बनाई, ना सुपरलेटिव बनाई। तो हम बाकी सब सेम लिखेंगे। I think Ashoka was the mighty का कर देंगे हम माइटीएस्ट वाई हटा के आई कर देंगे और E S T mightiest king of all कर दिया है। फिर रोहन is quite तब देखो यहाँ पे ना तो द है ना then है। मतलब यहाँ पे ना तो कंपेरेटिव बनाना था, ना सुपरलेटिव बनाना था, इसको पॉजिटिव रहने देना था, लेकिन इन्होंने यहाँ पे सुपरलेटिव बना दिया। तो हम ई एस टी हटा देंगे और I S T हटा देंगे वाई नॉर्मल इसको हैप्पी को हैप्पी लिख देंगे, बाकी सब सेम ही है। Rohan is quite happy this is यहाँ पे कुछ भी नहीं करना था, क्योंकि ना तो द है ना then है तो ना तो कंपेरेटिव बनाना है ना सुपरलेटिव बनाना है, इसको पॉजिटिव डिग्री रहने देना है। फिर इसके बाद में यहाँ पे है Jannat said it was the bad accident she had ever seen the आ गया, देखो द के लिए सुपरलेटिव डिग्री होती है तो बैड का सुपरलेटिव क्या होता है? वर्स्ट तो हम बाकी सब सेम लिखते हैं, बस बैड की जगह पे वर्स्ट लिख देंगे, बाकी सब पूरा सेम लिखा है। That dish is little expensive ठीक है ना? That dish is little expensive than than है तो then के लिए कंपेरेटिव लिटिल का कंपेरेटिव क्या होता है? लेस तो हम लिटिल की जगह पे बस लेस लिखेंगे, बाकी सब पूरा सेम लिखना है। फिर इसके बाद में you look very thinner today देखो ना तो द है, ना then है, कुछ भी नहीं है। तो ना तो कंपेरेटिव करना, ना सुपरलेटिव करना, बस थिनर का हमको कर देना है थिन कर देना है। इन्होंने यही गलती करी थी। तो हम इसको हटा के थिन कर देंगे, ये पॉजिटिव डिग्री है।
Very Ved got much marks in the term exam than देखो देन आया मतलब क्या हुआ? कंपेरेटिव डिग्री हुई। तो मच का कंपेरेटिव क्या होता है? मोर होता है। तो हमने यहाँ पे लगा दिया Ved got more marks in the term exam फिर बाकी सब पूरा सेम सेम ही है। फिर इसके बाद में आगे है डी क्वेश्चन डी इसमें इन्होंने बोला है कि मैच करना है हमें। तो देखो आशिम इज़ द काइंडेस्ट इसके साथ में क्या जुड़ेगा? ई जुड़ेगा। बॉय इन द ग्रुप फिर इसके बाद में है दिस इज़ द वर्स्ट इसके साथ में डी जुड़ेगा film that has ever been released फिर जिराफ इज़ द बी जुड़ेगा टॉलेस्ट ऑफ़ ऑल एनिमल्स फिर this apple is redder than the one you have eaten. Rashmi is the most C responsible girl in the class. You are luckier than your brother. बस बहुत ही सिंपल था, बस जो इसके साथ में जुड़ सकता है उसको आपको साथ में जोड़ना है और बहुत ही सिंपल तरीके से ये कर देना है। आपको आंसर आपको पता ही है कि आपको हर बार कैसे लिखवाते हैं मैचअप्स में इक्वल करके और सामने वाला इसका जो आंसर है वो आपको लिखना पड़ेगा। इस तरीके से आपको जो है करना है। और ये आपके पूरा चैप्टर जो हो चुका है, एक्सरसाइज आपको बता दी है, ये एक्सरसाइज अच्छे से आपको नोटबुक के अंदर करना है सुंदर हैंडराइटिंग में। और यहाँ पे आपके चैप्टर हो चुका है कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में नया चैप्टर करेंगे।